Hello friends, welcome to our YouTube channel Robin Fashion Designer. Friends, आपको आज की वीडियो में सीखने को मिलेगा, ये देखिए, ये काफ़ी स्टाइलिश जो है कॉलर नेक है और बनने के बाद बहुत ही स्टाइलिश ये लगता है। हालांकि इसमें जो बटन मैंने यूज़ करें दोस्तों, कपड़े के यूज़ करें, आप चाहें तो इसमें फैंसी बटन भी यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों कैसे बनेगा ये गला, आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं कुछ नया। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो पीछे का जो पार्ट है वो हमेशा बड़ा ही होता है, चाहे सूट कॉलर वाला हो या फिर बिना कॉलर का हो। आपको करना क्या है, सबसे पहले फ्रंट वाले पार्ट को उठाना है। ये देखिए, इसको उठा के आपको इस प्रकार से रखना है सामने। अब सबसे पहले दोस्तों आप देख सकते हो इसके अंदर एक मैंने निशान लगा रखा है। ये जो निशान है आप देखें ढाई इंच इधर से और ढाई इंच आपको इधर से लेना है। ये देखिए इस प्रकार से ये जो निशान होता है दोस्तों, ये एक बिल्कुल मीडियम साइज़ का जिसका गला हो उसके लिए लिया जाता है। लेकिन अगर किसी की गर्दन थोड़ी ज़्यादा मोटी है, मान लीजिए 18 इंच है, 19 इंच है, 17 इंच है, तो उसके लिए दोस्तों ये जो साइज़ आपको थोड़ा बढ़ाकर लेना होता है। एक मीडियम साइज़ के लिए ढाई इंच इधर से और ढाई इंच इधर से आपको लेना है। अगर साइज़ बड़ा है तो ढाई की जगह आप पौने तीन या फिर तीन इंच भी ले सकते हो। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको यहाँ पर इस प्रकार से एक ढाई बाई ढाई पे जो है कटिंग करनी है। ये देखें, अब फ्रेंड्स ये कटिंग करने के बाद आप देख सकते हो इस प्रकार से ये एक हमारे पास शॉर्ट जो कुर्ती है, आपको करना क्या है, बिल्कुल बीचों बीच यानी कि सेंटर में आपको यहाँ से इस प्रकार से बिल्कुल बीचों बीच सेंटर में आपको एक लगाना है कट। अब ये जो कट लगाना है दोस्तों, ये आपकी चॉइस पे डिपेंड करता है आप कितना बड़ा लगाना चाहते हो। आप इसे अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग बड़ा भी कर सकते हो, लेकिन इसके अंदर जो मैं कट लगाऊंगा दोस्तों वो होगा कम से कम छः इंच का। ये देखिए बिल्कुल बीचों बीच सेंटर में आपको इस प्रकार से कट लगाना है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो कट इसके अंदर मैंने लगा लिए हैं। कट लगाने के बाद दोस्तों अब आपको लेना है एक कपड़ा। ये देखिए ये जो कपड़ा, इसकी जो चौड़ाई कम से कम ढाई इंच होनी चाहिए और इसकी जो लंबाई है दोस्तों थोड़ी इस कट से बड़ी होनी चाहिए। अगर थोड़ा कपड़ा बड़ा होगा तो उसको हम बाद में काट सकते हैं, लेकिन कपड़ा हम छोटा ले लेंगे तो बाद में दिक्कत होगी। अब सबसे पहले दोस्तों हम इसके अंदर लगाएंगे डोरी। एक्चुअली दोस्तों डोरी हम इस तरीके से लगाएंगे कि बिल्कुल गुम डोरी बने और कोई उसके अंदर एक्स्ट्रा धागा नज़र ना आए। तो डोरी बनाना बिल्कुल आसान है दोस्तों। डोरी किस प्रकार से बनाई जाती है इस सब्जेक्ट पर मैंने एक वीडियो बना रखी है ऑलरेडी, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको डोरी बनानी है और जितने भी आप बटन लगाना चाहते हो उस हिसाब से ये देखिए दोस्तों, ये जो डोरी आप देख सकते हो, इस डोरी को आपने छोटे छोटे टुकड़े कर लेने हैं जैसे इसके मैंने कर रखे हैं। जितने आप बटन लगाना चाहते हो उस हिसाब से इसमें बराबर बराबर दूरी पर आप इसमें निशान लगा लें। तो दोस्तों ये देखिए इसमें मैं बराबर बराबर दूरी पर निशान लगाऊंगा। पहला जो निशान लगाऊंगा बिल्कुल ऊपर, ये देखिए इस प्रकार से, क्योंकि इसमें आधा इंच ऊपर सिलाई में भी चला जाएगा जब इसमें बैंड लगेगी। तो इस हिसाब से अब ये जो कट है इस कट तक आपको अपने हिसाब से निशान लगा लेना जितनी दूरी पर आप बटन लगाना चाहते हो। तो लगभग मैं इसमें एक एक इंच की दूरी पर ये निशान लगाऊंगा। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस प्रकार से टोटल इसके अंदर मैंने ये छः निशान लगाए हैं, यानी कि इसके अंदर मैं लगाऊंगा टोटल छः बटन। तो ये देखिए आप इस प्रकार से सबसे पहले आपको करना क्या है, डोरी को उठाना है। ये देखिए जो मैंने ये डोरी काट रखी है, इस डोरी को इस प्रकार से आपको करना है फोल्ड। जैसे इसको मैं फोल्ड कर रहा हूँ, ये देखिए डबल कर लिया इसको मैंने। डबल करने के बाद इसको आपने इसके साथ ये जो निशान मैंने लगाया है इस निशान पर आपको सीधी सीधी सिलाई इस प्रकार से लगानी है। जितने भी आपने निशान लगाए वहाँ पर सीधी सीधी सिलाई लगा लें। तो दोस्तों ये सिलाई कैसे लगेगी, आइए चलते हैं मशीन पर।
तो फ्रेंड्स ये देखिए इस प्रकार से सीधी सिलाई मैंने लगा ली है और ये जो आपकी घुंडियाँ हैं इस प्रकार से अंदर की तरफ जाएंगी। लेकिन कैसे जाएंगी इसके लिए दोस्तों ये अब आपको पड़ेगी कपड़े की ज़रूरत। आपको करना क्या है, इस कपड़े को रखना है इस प्रकार से। देखिए इसको उल्टा कर लिया, उल्टा करने के बाद आप देख सकते हो इस पर मैंने इस प्रकार से निशान लगा रखे हैं। इस निशान का मतलब है दोस्तों इस निशान पर ही आपको सिलाई लगानी है। सिलाई कैसे लगानी है, बिल्कुल आधा इंच से भी कम मार्जिन लेना है और नीचे का जो कट है इस कट से दोस्तों आपको इस प्रकार से जो ट्रायंगल शेप बना रखी है, ट्रायंगल शेप में ही आपको है सिलाई लगानी है। कपड़ा लेना है आपको, कपड़े के बिल्कुल बीचों बीच सेंटर में निशान लगाना है चौक से, ताकि बिल्कुल बराबर दोनों तरफ आपका मार्जिन रहे। यहाँ से आपको सिलाई स्टार्ट करनी है, ये देखिए, और सिलाई को कैसे लगाना है इसके लिए आइए चलते हैं मशीन पर। तो फ्रेंड्स ये देखिए सिलाई लगाने के बाद अब आपको बिल्कुल बीचों बीच यहाँ से इसकी करनी है कटिंग। और ये जो कट है दोस्तों इस कट पे बिल्कुल कॉर्नर तक आपको इस प्रकार से कट लगाना है। कट इतना ही लगाना है कि नीचे से आपका जो है ये सिलाई नहीं कटनी चाहिए। अब फ्रेंड्स कट लगाने के बाद अब देखिए इसको, ये जो पट्टी हमने लगाई थी इस पट्टी को आपने इस प्रकार से नाखून से हल्का हल्का प्रेस करना है, इधर से भी, ये देखिए इस प्रकार से। अब फ्रेंड्स ये जो पट्टी लगाई थी ये पट्टी आपकी इस प्रकार से अंदर की तरफ चली जाएगी और आप देख सकते हो ये जो लूप्स हैं लूप भी हमारे अंदर की तरफ जा चुके हैं और ये जो पट्टी सारी की सारी इस प्रकार से अंदर की तरफ जाएगी, ये देखें। अब फ्रेंड्स इसको क्या करना है, आपको अच्छी तरह से नाखून से प्रेस कर लेते हैं और उसके बाद इसका जो नेक्स्ट प्रोसीजर मैं आपको सिखाता हूँ काउंटर पर। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो बीच में से काटने के बाद इसका जो लुक है कुछ इस प्रकार से आएगा। ये जो लूप्स थे ये अंदर की तरफ जा चुके हैं। अब जो इसका अंदर का जो कपड़ा है फ्रेंड्स इसको आप देख सकते हो थोड़ा बढ़ा हुआ कपड़ा उसकी मैंने कटिंग कर दी है। और ये जो कपड़ा है इसको आपने इस प्रकार से सिर्फ इस कपड़े को पकड़ना है और इसको अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए आपको लगानी है सिलाई। ये देखिए इस कपड़े को अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और ये सिलाई लगा के मैं आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए ये सिलाई लगाने के बाद इसकी थोड़ी सा प्रेस कर लेंगे तो आपको इसमें दूसरी सिलाई लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब दोस्तों इसमें नेक्स्ट प्रोसीजर क्या करना है, नेक्स्ट प्रोसीजर देखिए ये लूप्स इसके अंदर लग चुके हैं जो कि बिल्कुल गुम लगे हैं। अब इन लूप्स के सामने हमको लगाने होते हैं बटन, लेकिन दोस्तों जब बटन लगाते हैं तो नीचे से स्किन के नज़र आती है, इस नीचे से स्किन नज़र ना आए उसके लिए दोस्तों आपको लेना है वही कपड़ा जो हमने साइड में ये पट्टी जो लगाई थी नीचे की तरफ, वही ढाई इंच चौड़ा आपको एक कपड़ा लेना है। इस कपड़े को आपने इस प्रकार से करना है फोल्ड। फोल्ड करने के बाद आपको यहाँ से एक सिलाई लगानी है। सिलाई लगाने के बाद दोस्तों कैसे सिलाई लगेगी, ये सिलाई लगा के मैं आपको पूरा प्रोसीजर बताऊंगा। सिलाई लगाने के बाद दोस्तों जब इसको हम सीधा करेंगे, सीधा करने के बाद इस पट्टी को हमने नीचे की तरफ रखना है इस प्रकार से, ये देखिए, और लगभग एक इंच पट्टी को निकालते हुए आपको ये सिलाई कैसे लगानी है और यहाँ से आधा इंच हमको छोड़ देना है, क्योंकि दोस्तों ये जो पट्टी थोड़ी आधा इंच इधर से कम ही लगेगी। ये सारा का सारा जो प्रोसीजर है दोस्तों मैं आपको बताता हूँ मशीन पर।
फ्रेंड्स ये देखिए पट्टी इस प्रकार से लगा ली है। पट्टी को आपने ऊपर से ये देखिए आधा इंच यहाँ से कम ही लेना है, क्योंकि दोस्तों ये जो बैन है हमारी इधर से स्टार्ट होगी। अगर पट्टी को आप ऊपर तक ले लेते हो तो एक तरफ से बैन बड़ी हो जाती है, एक तरफ से छोटी हो जाती है। आप देख सकते हो इस प्रकार से आपको ये लगानी है। इतना काम करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हो ये नीचे से इसका जो पोर्शन है और ये इसका मेन पोर्शन है। अब आपको इसका तीरा जोड़ना आपस में। तीरा जोड़ना बिल्कुल आसान है दोस्तों। तीरे की सिलाई कैसे लगानी है, आइए चलते हैं मशीन पर। तीरे की सिलाई भी मैंने लगा ली है जो कि बिल्कुल आसान होती है। तीरे की सिलाई आप देख सकते हो मैंने किस प्रकार से लगाई है। ये बिल्कुल सिंपल तरीके से आपको तीरे की सिलाई लगानी होती है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको ये देखिए इस प्रकार से इसको पकड़ना है, दोनों छोरों को, इसके दोनों छोर आपको इस प्रकार से पकड़ने हैं और इसको सबसे पहले आपको इसका मेजरमेंट करना है कि आपका जो साइज़ है कॉलर का वो कितना इसका आ रहा है। ये देखिए इस प्रकार इसको पकड़ें और इंची टेप को उठाएं, यहाँ से बिल्कुल बीचों बीच सेंटर में रखें और ये देखें टोटल यहाँ तक कितना आ रहा है। तो टोटल दोस्तों यहाँ से लेकर यहाँ तक इसका जो साइज़ बन रहा है वो बन रहा है लगभग सवा सात इंच, ठीक है। तो यानी कि सवा सात और सवा सात, साढ़े चौदह इंच की इसके अंदर जो है बैंड लगेगी। अब दोस्तों बैंड की कटिंग कैसे करनी है ये देखिए। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, बैंड जो होती है दो तरीके से कटती है, एक होती है बुकरम और एक होती है पेस्टिंग। पेस्टिंग से अगर आप बैंड बनाते हो तो ज़्यादा फिनिशिंग आएगी। ये देखिए दोस्तों पेस्टिंग होती है, एक तरफ से इसमें शाइनिंग होती है, एक तरफ से थोड़ी हार्ड होती है। शाइनिंग वाला हिस्सा आपको इस प्रकार से अंदर की तरफ फोल्ड करना है। अब सबसे पहले आपको जिस चीज़ की जरूरत पड़ेगी फ्रेंड्स वो पड़ेगी स्केल की। ये देखिए स्केल को आपको इस प्रकार से सीधा करना है। ये देखें टोटल सवा सात इंच पे आपको निशान लगाना है, क्योंकि सवा सात इंच इसकी थी जो वो थी बैन। ये देखें सीधा ये निशान लगा दिया। अब फ्रेंड्स क्या होता है कि जनरली जो बिगिनर्स होते हैं वो गलती क्या करते हैं, बिल्कुल सीधी बैन यूँ लाते हैं और यहाँ से हल्की सी गुलाई दी और ये देखिए इस प्रकार से यहाँ पे गुलाई देके बैन काट देते हैं। बैन दोस्तों बैन कभी भी ऐसे नहीं कटती। बैन काटने का जो तरीका वो ये है, देखिए मैं आपको दूसरी तरफ मार्क करके दिखाता हूँ। इसको मैंने फोल्ड कर लिया, सीधा निशान लगाया। यहाँ से जो दूरी लेनी है कम से कम आपको तीन इंच की दूरी लेनी है। ये देखें अब दोस्तों यहाँ से आपको निशान लेना है, वो लेना है लगभग जैसे हमने जो गले की चौड़ाई रखी थी जब उसकी कटिंग करी थी ढाई बाई ढाई, तो यहाँ से आपको ढाई इंच पीछे छोड़ते हुए बिल्कुल सीधा आना है और इसके बाद इस निशान को आपको मिला के इसमें लेके आना है, यानी कि तीन इंच वाले निशान में आपको इसको जाके मिलाना है ताकि जो आपकी बैन है उसकी गोलाई परफेक्ट बन सके। अब ये जो गोलाई वाला निशान है दोस्तों यहाँ पर आपको लेना है सवा सात इंच। ये देखिए ये सवा सात इंच आप देख सकते हो, यहाँ से इंची टेप को इस प्रकार से रखें और जहाँ पर आपका सवा सात आ रहा है वहीं पर जाके आपको उसको निशान को लगाना है। ये देखिए तो दोस्तों ये होती है बैन काटने की तकनीक जो बिल्कुल राउंड में कटती है। और क्योंकि दोस्तों गर्दन की गोलाई के हिसाब से ही बैन की हमको कटिंग करनी पड़ती है, कभी भी सीधी बैन आपको नहीं काटनी। इस प्रकार से ये देखिए सवा सात पे मैंने निशान लगाया। अब इसके बाद जितनी भी आपको बड़ी बैन रखनी है, जितनी भी यानी चौड़ी रखनी है, एक इंच, सवा इंच, डेढ़ इंच, उतनी आप रख सकते हो। जनरली एक इंच की ही जो होती है बैन होती है। देखिए एक एक इंच पे निशान लगाना है इस प्रकार से और इन निशानों को जाके इसमें मिलाना है।
ये देखिए इस प्रकार से ये जो बैन है, बैन की शेप बिल्कुल आती है गोलाई में। और इसके बाद दोस्तों अब इसकी मैं करूँगा कटिंग। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप देख सकते हो बैन की जो कटिंग मैंने कर ली है। अब इस पेस्टिंग को रखते हैं साइड में। इतनी कटिंग करने के बाद फ्रेंड्स फिर आपको दोबारा से इसको उठाना है, यानी कि जो कुर्ती है आपकी, कुर्ती को उठाएं और एक बार फिर दोबारा चेक कर लें कहीं छोटा बड़ा इसमें ना रह गया हो। अगर थोड़ी बैन बड़ी कट जाएगी तो कोई दिक्कत नहीं, उसको हम बाद में छोटा कर सकते हैं, लेकिन अगर छोटी कट जाती है तो बाद में वो बड़ी नहीं हो सकती। तो ये देखें दोस्तों इस प्रकार इसको उठाएं और इसको ये देखिए बिल्कुल ये एकदम परफेक्ट है। अब बस दोस्तों इसमें करना क्या है, आपको हल्की सी इधर देनी है गोलाई, ये देखें ये। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप देख सकते हो बैन है जो हमारी बिल्कुल परफेक्ट कट चुकी है, बिल्कुल राउंड शेप में। अब सबसे पहले दोस्तों इसको प्रेस से हम चिपकाएंगे कपड़े पर। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस प्रकार से ये जो पेस्टिंग वाली जो बैन होती है इसको प्रेस से आपको इस प्रकार से चिपकाना होता है, बहुत आसानी से चिपक जाती है। चिपकाने के बाद फ्रेंड्स ये देखिए एक तरफ इसमें राउंड वाली शेप है और एक तरफ से कम राउंड है। जिस जिधर से कम राउंड है उधर से आपको क्या करना है, ये देखिए प्रेस की मदद से इस प्रकार से इसको फोल्ड कर लेना है। फ्रेंड्स प्रेस करने के बाद जो भी एक्स्ट्रा मार्जिन है आपको इस प्रकार से इसकी कटिंग करनी है। देखें इसकी जो बैन है, बैन को भी आपने इस प्रकार से अलग कर लेना है, लगभग आधा इंच का मार्जिन रखते हुए। अब फ्रेंड्स ये देखिए ये जो बचा हुआ कपड़ा है इसके ऊपर आपने इसको इस प्रकार से सेट करना है। अब आपको यहाँ पे लगानी है सिलाई। ये देखिए ऑलरेडी इधर से ये फोल्ड है ही, आप देख सकते हो। अब आपको जो सिलाई लगानी है बिल्कुल आसान है। यहाँ से बस आपको थोड़ा सा मार्जिन छोड़ते हुए बिल्कुल किनारे पर सिलाई लगानी है। सिलाई लगाते समय आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, सिलाई आपकी पेस्टिंग के ऊपर नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल जड़ में सिलाई को लगाना है। फ्रेंड्स सिलाई लगाने के बाद अब आपको जो एक्स्ट्रा मार्जिन इसकी करनी है कटिंग, गुलाई वाली जगह पे आपको हल्के हल्के कट लगाने होंगे ताकि इसको प्रॉपर शेप मिल सके। ये देखिए अब इस बैन को करेंगे दोस्तों इस प्रकार से सीधा, ये देखिए। तो सीधा होने के बाद फ्रेंड्स इसका जो लुक है कुछ इस प्रकार से आएगा। इस पर थोड़ी सी बस नाखून से प्रेस कर देंगे, ये देखिए, ताकि इसका जो मार्जिन एक तरह सेट हो जाए। ये देखिए आप देख सकते हो इस प्रकार से इसका जो मार्जिन है अंदर की तरफ आराम से ये सेट हो गया है। दोस्तों बैन हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब इस बैन को लगाने का जो तरीका है वो मैं समझाऊंगा आपको काउंटर पर। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो बिल्कुल रेडी बैन है। इसको लगाना कैसे है देखिए, आप पहले इसको इस तरह सेट कर लें। आपको पता कि ये जो शाइनिंग वाला हिस्सा है जिधर इसकी जो टाइटनेस है ये बाहर की तरफ आएगा और ये जो कपड़ा अंदर की तरफ आएगा। आप देख सकते हो इस प्रकार से इसको हमने रख लिया। अब दोस्तों इसको लगाना कैसे, आपको बस ये देखिए इस प्रकार से इसको उठाना है और ये देखिए यहाँ से आपको सिलाई स्टार्ट करनी है और ये इस कॉर्नर से सिलाई स्टार्ट होगी, आधा इंच का मार्जिन देते हुए लास्ट में आपको सिलाई को कंप्लीट करना है। तो आइए चलते हैं मशीन पर।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये सिलाई हमने लगा ली है। ये देखिए सिलाई लगाने के बाद अब आपको सिर्फ एक लास्ट सिलाई और लगानी है। ये सारा का सारा जो मार्जिन है इसको अंदर की तरफ करते हुए आपको इस छोर से सिलाई स्टार्ट करनी है और ये जो पेस्टिंग का ऊपर वाला कपड़ा है दोस्तों इसको भी अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए एक सिलाई में ही दोनों काम हो जाएंगे। लेकिन सिलाई लगाने से पहले जो सबसे इंपॉर्टेंट काम होता है दोस्तों वो होता है ये देखिए, क्योंकि ये यहाँ पर होती है गोलाई और गोलाई की वजह से थोड़ा सा खिंचाव पड़ता है, तो इस जगह भी आपको हल्के हल्के से कट लगाने होते हैं। ये देखिए मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। ये कट लगाने से क्या खिंचाव नहीं होता और आपकी बैंड जो होती है बिल्कुल परफेक्ट तरीके से चढ़ती है। ये देखिए दोस्तों यहाँ पर गोलाई है, गोलाई वाली जगह पे आपको हल्के हल्के से कट लगाने होते हैं। तो दोस्तों कट लगा लिया है मैंने। कट लगाने के बाद अब इसकी जो फाइनल सिलाई है वो मैं आपको लेके चलता हूँ मशीन पर। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो मार्जिन अंदर करना है और ये देखिए ये जो कपड़ा फोल्ड है इसको भी आपने इस प्रकार से फोल्ड करते हुए बहुत आसानी से ये सिलाई लगानी है। ये देखिए मार्जिन जो होता है इस प्रकार से सारा अंदर की तरफ करना होता है और उसके बाद बहुत आसान तरीके से फ्रेंड्स ये जो सिलाई आपकी लग जाती है। तो फ्रेंड्स लास्ट की जो फाइनल सिलाई थी वो भी मैंने लगा ली है। हालांकि आपको थोड़ी बहुत सलवटें नज़र आ रही होंगी क्योंकि दोस्तों अभी अंडर प्रोसीजर है, लास्ट का जो काम होता है कंप्लीट होने के बाद ही होता है। जैसे कि जो मेन चीज़ होती है उसकी प्रेस होती है, प्रेस करने के बाद सारी सलवटें निकल जाती हैं। आप देख सकते हो इसके जो मैचिंग के बटन है ये मैंने ऑलरेडी बना रखे हैं। बटन आप अपनी चॉइस के भी लगा सकते हो, फैंसी बटन भी लगा सकते हो। बटन इसके सामने यहाँ पर जो है नीचे वाली जो पट्टी है दोस्तों ये वाली, इस पट्टी पर बटन लगेंगे। इस प्रकार से बटन लगाने के बाद इसका जो लुक है बहुत ही शानदार आएगा। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप ये देखिए एक शानदार जो कॉलर नेक है और इसमें लूप्स लगा के जो हमने डिज़ाइन बनाया है ये आज की वीडियो में मैंने आपको सिखाने की कोशिश की है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.